हलो दोस्तो स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल हेल्थ इस वेल्थ में मैं आज फिर एक पोड़क्ट लेके आहूं जिसका नाम है इवियोन 400 जो की कैप्सूल है देख सकते हैं दोस्तो इस दवा के बाड़े मैं बात करने से पहले बता दूँ अगर मेरे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज नीचे देखेगा रेड कलर का सस्क्राइब लिखा हुआ होगा उसे एक बार आप लोग क्लिक कर लेंगे ताकि चैनल सस्क्राइब हो जाए और वहीं पे एक बेल इकन आएगा उसे भी आप लोग दवा लेंगे ताकि जो भी नए वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाते रहेगा तीक है तो में लोग बात करते हैं इस कैपसुल के बाड़े में यह वियॉन कैपसुल है जो की मर्क कंपनी का आता है यहां पे देख सकत है लिखा हुआ विटामीन एक कैपसुल है कि यह दोस्तों आप इस्कीन के लिए उच कर सकते हैं अगर किसी को इसकीन में प्रॉबलम है अगर चेहरा वगरा में आप इसको एक लेकर इसको सेटीपीन से प्रिक कर दीजेगा लेकिन ध्यान रहेगा सेटीपीन जो भी रहेग उसको इस्ट्राइल कर लीजिएगा तीक है गरम पानी में डालके तुरह देर छोड़ दीजिएगा उसके बाद उस सेक्टी पीन से इसको प्रिक करने के बाद आप उसको लेकर चेड़े में पूरा लगा लीजिए इसकीन में लगाईएगा बहुत अच्छा काम करेगा अगर इसकीन पर कहीं भी देखेगा दाग धबा या तो छाही हो गया है उसमें यूज कर सकते हैं या तो दोस्तों अगर किसी को बाल उर रहा है तो उसमें इसको प्रिक करने के बाद जहां जहां पर देखेगा बाल नही करते हैं हम लोग खाया भी जाता हैं खाने में अगर यूट करना है तो एक केपसुल रोज खाना है लेकिन ध्यान रहे इसको डिर महीना से ज्यादा नहीं खाना है डिर महीना से ज्यादा खाने के बाद आपको कुछ साइड़ साइड इफeक्ट हो सकता alltså इस साइड इफेक्ट होता क्या है इसमें अगर खुजली होने लगे इस तरह का होता है खुजली हो या तो अंधेरा दिखने लगे बैट के उठते हैं तो अंधेरा दिखने लगे इस सब टाइप का कुछ इसका साइड इफेक्ट होता है इसलिए ध्यान रहे कि देर मैंनास ज प्लीज आप उपर देखिएगा तीन डॉट बटन होगा उसे एक बार आप लोग क्लिक किजिएगा तो नीचे आएगा क्वालीटी उस क्वालीटी में आप देखेगा लिखा हुआ राता है 144, 360, 480, 720 इस तरह से लिखा हुआ राता है आप उसमें 480 या 720 कर सकते हैं उसको करन प्लीज लाइक से और जरूर किजिएगा और हाँ अगर किसी भी दवा के बारे में अगर जानकारी लेनी हो तो प्लीज मेरे कॉमेंट वाक्स में आप लोग कॉमेंट करेंगे हम उस दवा के बारे में भी बताएंगे और जिसका डोज पूछना होगा उसके लिए भी आप क एमर्पी देख लिए यहां पर है लिखा हुआ ठीक है ठीक है ठीक है दोस्तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू दोस्तो